वेल्कम डू प्रेजेंटेशन आज की टॉपिक में हम टैली के बारे में समझेंगे फर्स्ट ओफ वाल हम यहां पर टैली के इंट्रोडक्शन लेते हैं जब भी सपोज हमारे पास कोई कंपनी है जब भी हम किसी कंपनी का डटा जो है वो हम sorted form में रखना चाहते हैं मीजो से manage करके रखना चाहते हैं तो उस time पर हम एक टैली को use करते हैं टैली software है हमारे पास हम इसे use करते हैं इट इस use to basically manage the all data in the company तो यहां पर हम जानेंगे कि पहले हम इसे कैसे open करते हैं और इसकी क्या क्या working है इसी सारी आगे working जानेंगे आप start menu पर click करेंगे यहां पर आपके पास search program items होगा यहां पर आप type करेंगे यहां पर हमने simply tally type किया तो आप देखेंगे tally erp9 का यहां पर इस तरह से icon आ रहा है हम इस पर double click करेंगे तो आप देखेंगे कि tally erp9 की window हजो है वो आपके पास display हो रही है यह थोड़ा स open होने में time ले सकता है आप देखेंगे आपके पास startup window हजो आ चुकी है यहां पर हम क्या करते हैं यहां पर आपको एक option मिलेगा w work in educational mode यह आप इसके आगे लिखें अंडरलाइन करके w मीज आप अगर keyboard से w की press करते हैं तो आप work in educational mode पर आ जाएंगे एंटर प्रेस करेंगे तो आपके पास work के काफी सारे options आ जाएंगे फर्स्ट option है silver edition mode second is golden edition mode इसका मतलब क्या है कि जब हम silver edition mode use करेंगे तो हम single user use कर सकते हैं second हमारे पास है gold edition इसका मतलब क्या है कि जब हम मल्टी यूजर के लिए work करना होता है फिलाल हम यहां पर single user को select करके इंटर प्रेस करते हैं आप देखेंगे कि इस तरह से आपके पास gateway of tally की window आ जाएगी यहां पर हम क्या करेंगे इस तरह से आपके जो tally की window है वो open हो जाएगी यहां पर काफी सारे options है gateway of tally इस साइड पर button बार दी गई है उपर जो है वो title बार दी गई है tally erp9 आप से काफी सारी options दिए गए हैं यह हमारा educational version है tally का नीचे देखो आप आप देखेंगे product, version, license, configuration, calculator इस तरह से आपके पास जो screen है वो gateway of tally की दी गई है आप देखेंगे यहां पर है list of selected companies जो भी आप company select करते जाएंगे वो आपकी इस list में display होगी और जो भी आप working करेंगे वो को हम gateway of tally window पर करेंगे तो इस तरह से आज के topic में हमने जाना कि tally को हम कैसे use करते हैं और tally क्या होती है thank you